Hello everyone, welcome to my YouTube channel. और आज का नेक्स्ट क्लास है DISSOLUTION OF PARTNERSHIP FIRM, जो कि पिछली क्लास में हमने डिफरेंस सीखा था और इस क्लास में हम इसके अकाउंटिंग के बारे में सीखेंगे। इसके अकाउंटिंग में दो दो चीज़ इंपॉर्टेंट है, एक तो पहले जर्नल और दूसरा उसका LEDGER। ठीक है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये दोनों ही चीज़ें आती हैं, जर्नल भी आती हैं और साथ ही साथ LEDGER भी आती हैं। इसके जर्नल और LEDGER में क्या-क्या अकाउंट प्रिपेयर होता है मैं उसके बारे में बता देता हूँ। ठीक है, ये मैंने एक बैलेंस शीट बना रखा है, इसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। ठीक है, पहले मैं आपको कुछ ये बता देता हूँ कि इसके जर्नल, इसके LEDGER में कौन-कौन सा अकाउंट बनता है। इसके LEDGER में जो पहला अकाउंट है वो है रियलाइजेशन अकाउंट। ये बहुत ही आसान है। ठीक है, रियलाइजेशन अकाउंट ये एक नॉमिनल अकाउंट है। क्या है? नॉमिनल अकाउंट है जो कि प्रॉफिट या लॉस कैलकुलेट करता है at the time of dissolution. Profit या लॉस कैलकुलेट करता है, ठीक है, at the time of dissolution. दूसरा, इसमें हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाते हैं। ठीक है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाते हैं। तीसरा, बैंक अकाउंट बनाते हैं और लास्ट में पार्टनर्स लोन। ये कभी-कभी बनने वाला है partners loan. Partners loan account तब बनता है जब क्वेश्चन में बैलेंस शीट में पार्टनर्स लोन दिया होता है। ठीक है, तो सबसे पहले ये बात करते हैं रियलाइजेशन अकाउंट में होता क्या है। ठीक है, रियलाइजेशन एक नॉमिनल अकाउंट है। डिसोल्यूशन में होता क्या है? होता ये है कि डिसोल्यूशन अकाउंट होता क्या है, जब फर्म बंद होती है तो उसका स्टेप क्या होता है? स्टेप ये होता है कि हमको फर्म को जब बंद करना है, फर्म को जब क्लोज करना है, तो हमें हमारे पास जो एसेट्स हैं उनको सोल्ड करना है और लायबिलिटीज को पेड करना है। ठीक है, क्योंकि एसेट्स को सोल्ड करके लायबिलिटीज को पेड करने के बाद अगर रिमेन बचता है पैसा तो वो पैसा पार्टनर्स ले जाते हैं। इसी तरह से फर्म बंद होता है, क्योंकि हमें ये इक्वेशन पता है, asset equal to liabilities plus capital. तो हम जब भी अपने एसेट के थ्रू ही अपने लायबिलिटीज का पेमेंट करेंगे और अपने कैपिटल का भी पेमेंट करेंगे। ठीक है, तो लेकिन इसमें होता क्या है कि हम, हम एसेट को सोल्ड करने से पहले एसेट्स को एक अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं, जिस अकाउंट का नाम है रियलाइजेशन, रियलाइजेशन अकाउंट। ठीक है, एसेट्स को हम लोग रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं। उसी तरह हम लायबिलिटीज को भी ट्रांसफर करते हैं जिन लायबिलिटीज को हमें पेमेंट करना है। तो लेकिन यहाँ पे कई सारे एसेट एसेट होते हैं जिसको हम रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर नहीं करते। ऐसा क्यों? क्योंकि वो ऐसे एसेट होते हैं जिनको हम सोल्ड नहीं कर सकते। तो आइए बात करते हैं कि रियलाइजेशन अकाउंट के स्टेप्स क्या होते हैं। तो मैं आपको स्टेप बता देता हूँ रियलाइजेशन अकाउंट के। देखिए, ये मैंने स्टेप पहले से लिख रखा है। ठीक है, सबसे पहले हम क्या करते हैं, step one, transfer all assets which convert into cash. हम ऐसे एसेट्स को ट्रांसफर करेंगे जिसको हम कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो क्या सर आप वैसे एसेट्स के बारे में बताएंगे जो कि कैश में कन्वर्ट हो सकते हैं? मैं कहूँगा हाँ, मैं आपको पूरी तरह से बताऊंगा कि जो एसेट्स कन्वर्ट इनटू कैश हो सकते हैं। फिर transfer all assets and, uh, sorry liabilities and provision. फिर उसके बाद लायबिलिटीज को भी ट्रांसफर करिए, फिर प्रोविजन को भी ट्रांसफर करिए। किसमें? REALISATION अकाउंट में। किसमें ट्रांसफर करना है? REALISATION अकाउंट में। फिर REALISATION अकाउंट में एसेट्स को सोल्ड करिए, लायबिलिटीज को पेड करिए, फिर REALISATION अकाउंट्स का प्रॉफिट कैलकुलेट करिए, ठीक है, और फिर उस प्रॉफिट को ट्रांसफर करिए पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में, पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करिए। तो क्या सर हमें आप ये बताएंगे कि कौन से एसेट्स और कौन से लायबिलिटी को ट्रांसफर करेंगे? हाँ मैं बताऊंगा। इसके लिए मैंने पहले से ही बैलेंस शीट बना रखा है, ठीक है, पहले से ही बैलेंस, बैलेंस शीट बना रखा है। इस बैलेंस शीट के थ्रू मैंने लगभग सारे बैलेंस शीट में जितने भी एसेट्स और लायबिलिटीज के जो पॉइंट्स होते हैं, मैं DISSOLUTION OF PARTNERSHIP में मैंने सब कवर किया है, कोशिश पूरा किया है कि मैंने सारे एसेट्स और लायबिलिटीज को कवर किया है जो कि आपको कंफ्यूजन ना करे। जैसे देखिए कैश एट बैंक, ये पहले से ही कैश फॉर्म में है तो इसकी रिकॉर्डिंग REALISATION में नहीं होगी, इसको REALISATION में नहीं लिखेंगे, इसको REALISATION में नहीं लिखेंगे, क्योंकि cash at bank, cash in hand ये REALISATION में नहीं जाएगा। क्या सर मशीनरी अकाउंट जाएगा? मैं कहूंगा हाँ, ये REALISATION में जाएगा क्योंकि ये बिक सकता है। क्या सर कंप्यूटर भी जाएगा? मैं कहूंगा हाँ, कंप्यूटर भी जाएगा। जितने भी टेंजिबल एसेट्स होते हैं वो सारे के सारे REALISATION अकाउंट में जाएंगे। और क्या इंटेंजिबल एसेट सर, सॉरी, क्या इंटेंजिबल एसेट? मैं कहूंगा हाँ, इंटेंजिबल एसेट्स को भी हम ट्रांसफर करेंगे REALISATION अकाउंट में। डेटर को मैं कहूंगा हाँ, डेटर को। प्रोविजन को, इसके बारे में आपको मैं एक डिटेल में बता दूंगा कि प्रोविजन को और डेटर को किस तरीके से ट्रांसफर करना है। आप जब डेटर को ट्रांसफर करेंगे तो ये वैल्यू ट्रांसफर करिएगा डेटर की, ठीक है, और प्रोविजन को अलग ट्रांसफर करिएगा ये वैल्यू, ठीक है, ये वैल्यू ट्रांसफर मत करिएगा, ये वैल्यू ट्रांसफर मत करिएगा। डेटर की पहले ये वैल्यू ट्रांसफर करिएगा, फिर ये वैल्यू ट्रांसफर करिएगा। गुडविल ट्रांसफर होगा, मैं कहूंगा हाँ, गुडविल भी एस REALISATION अकाउंट में ट्रांसफर होगा। किस साइड ट्रांसफर होगा इसके बारे में आपको मैं आगे बताऊंगा, ठीक है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, प्रॉफिट एंड लॉस। ये प्रॉफिट एंड लॉस अगर आपको एसेट साइड दिखाई देता है, ये लॉस होता है। क्या होता है? लॉस होता है, फर्म का लॉस होता है। क्या इसको भी हम ट्रांसफर करेंगे? मैं कहूंगा नहीं, ये REALISATION अकाउंट में नहीं ट्रांसफर होगा। क्यों? क्योंकि ये लॉस है, ये पार्टनर्स के बीच में बटेगा। डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, मैं कहूंगा नहीं, ये भी नहीं ट्रांसफर होगा। एडवर्टीजमेंट एडवर्टीजमेंट सस्पेंस अकाउंट नहीं, क्यों? क्योंकि ये सब रियलाइज नहीं होंगे, क्योंकि ये कैश फॉर्म में कन्वर्ट नहीं हो सकते। ये सब फिक्टिशियस एसेट है जो कि कहीं पे भी कन्वर्ट इनटू कैश नहीं हो सकते, ठीक है। अब आइए बात करते हैं लायबिलिटी साइड की। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट जब बनाइएगा तो वहाँ उसका बैलेंस ट्रांसफर करिएगा बाय बैलेंस बीडी करके। पार्टनर्स करंट अकाउंट, इसके बारे में भी चर्चा कर लेंगे क्योंकि कई बच्चों को इसमें कंफ्यूजन होता है, क्योंकि ये क्या ट्रांसफर होगा, मैं कहूँगा नहीं, ये दोनों ही ट्रांसफर नहीं होंगे रियलाइजेशन में, ना तो ये भी ट्रांसफर होगा। पार्टनर्स वाइफ लोन, हाँ पार्टनर्स वाइफ लोन जरूर ट्रांसफर होगा। पार्टनर का लोन और पार्टनर्स वाइफ लोन, पार्टनर का पार्टनर्स वाइफ लोन जरूर ट्रांसफर होगा रियलाइजेशन में, लेकिन पार्टनर्स लोन नहीं ट्रांसफर होगा। याद रखिए पार्टनर्स वाइफ लोन जरूर ट्रांसफर होगा, लेकिन पार्टनर्स लोन नहीं ट्रांसफर होगा। क्यों? क्योंकि पार्टनर की वाइफ को आउटसाइडर माना जाता है फर्म के। पार्टनर फर्म का पार्ट होता है, लेकिन पार्टनर की वाइफ फर्म का पार्ट नहीं होती, इसलिए हम उसे आउटसाइडर मानते हैं। जनरल रिजर्व, ठीक है, जनरल रिजर्व ट्रांसफर करेंगे, मैं कहूँगा नहीं, general reserve partners capital account में ट्रांसफर होता है। डब्ल्यूसीआर इसका केस होता है, ये ट्रांसफर होता भी है, ट्रांसफर नहीं भी होता। अगर क्लेम है तो ट्रांसफर होगा, अगर क्लेम नहीं है तो ट्रांसफर नहीं होगा। क्रेडिटर, अगर आपको डब्ल्यूसीआर के बारे में जानना है तो मैं एक इसके लिए क्लास अलग से बना दूँगा कि how to transfer how to transfer WCR in realisation account, ठीक है। क्रेडिटर, क्रेडिटर को हम ट्रांसफर करेंगे। बिल्स पेबल, इसको भी ट्रांसफर करेंगे क्योंकि ये सब, इन सब लाइबिलिटीज हैं, इनका पेमेंट करना है हमें। फिर उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ये ट्रांसफर नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि ये प्रॉफिट है। देखिए इस प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और इस प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दोनों में से कोई एक ही देता है। बैलेंस शीट में कोई एक ही देगा जब भी देगा, या तो इस साइड वाला देगा या तो इस साइड वाला देगा, ठीक है। अगर इन दोनों में से कोई एक भी दिया हुआ है तो इन दोनों को पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में ही ट्रांसफर करते हैं, ठीक है, इन्हें REALISATION A/C में ट्रांसफर नहीं करेंगे, ठीक है। Outside personal loan, outside personal loan, sorry personal outside personal loan मतलब कि किसी बाहर के व्यक्ति का लोन हो या बैंक लोन हो, ठीक है, बैंक लोन हो या बाहर के व्यक्ति का लोन हो, तो आउटस्टैंडिंग हो, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस हो, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस हो, इन सबको ट्रांसफर करेंगे। ये भी ट्रांसफर होगा, ये भी ट्रांसफर होगा, ये भी ट्रांसफर होगा, क्योंकि ये लायबिलिटीज है। आइए बात करते हैं अब इसका LEDGER किस तरीके से प्रिपेयर करते हैं REALISATION A/C का, ठीक है। मैंने ये बताया कि रियलाइजेशन एक नॉमिनल अकाउंट है, ठीक है। तो अब इसके बारे में चर्चा करते हैं कि इसका रियलाइजेशन में LEDGER किस तरीके से प्रिपेयर होता है। देखिए इसका REALISATION A/C का LEDGER किस तरीके से प्रिपेयर होता है।
देखो REALISATION अकाउंट का LEDGER debit credit particular amount particular amount, ठीक है। अब यहाँ देखो, सबसे पहले आप डेबिट साइड एसेट्स ट्रांसफर करेंगे टू एसेट, जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया, जो एसेट्स REALISATION बैलेंस शीट से मैंने भी बताया आपको, उन एसेट्स को ट्रांसफर करेंगे, ठीक है। आपको क्या करना है, इन एसेट्स को यहाँ पे ट्रांसफर करना है, ठीक है। फिर बाई लायबिलिटीज, फिर क्या करेंगे, लायबिलिटीज ट्रांसफर करेंगे। जो अभी लायबिलिटीज मैंने बताई कि उन्हें ये ये लायबिलिटीज ट्रांसफर होंगी, ठीक है। REALISATION में आप लायबिलिटीज को इस साइड ट्रांसफर करेंगे और एसेट्स को इस साइड, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल में टू गुडविल, टू मशीनरीज, ठीक है, टेंजिबल, मतलब मैं सीधे सीधे टेंजिबल लिख देता हूँ और इनटेंजिबल लिख देता हूँ, ठीक है। क्या सर प्रॉफिट एंड लॉस भी ट्रांसफर करते हैं? मैं कहूँगा नहीं, प्रॉफिट एंड लॉस ट्रांसफर मत करिएगा, ठीक है। अदर चीज नहीं। डेटर का देखिए, ये डेटर के बारे में मैंने बोला था, डेटर का जो वैल्यू है टू डेटर करके इस साइड ट्रांसफर करिएगा, ठीक है। और प्रोविजन को लेके बाई प्रोविजन इस साइड ट्रांसफर करिएगा, ठीक है। अगर डेटर और डेटर के साथ प्रोविजन दिया हुआ है तो डेटर की वैल्यू, जो डेटर की वैल्यू है यहाँ पे, ये डेटर की जो वैल्यू है, ये जो डेटर की वैल्यू है, ये वाली, ये वाली जो वैल्यू है, ये वाली REALISATION के डेबिट साइड ट्रांसफर करिएगा और ये REALISATION के क्रेडिट साइड। इस वैल्यू से कोई लेना देना हमें नहीं है, इस वैल्यू से कोई लेना देना हमें नहीं है, ठीक है। मेरी बात समझ में आ गई? अगर आप जब भी डेटर की वैल्यू को ट्रांसफर कर रहे हैं तो उसको इसी तरह से ट्रांसफर करिएगा। आई बात समझ में? फिर उसके बाद क्या करेंगे सर? फिर उसके बाद मैं कहूँगा, देखिए, फिर उसके बाद आपको क्या करना है कि जब सारे एसेट्स ट्रांसफर हो चुके हैं, स्टेप वन, जब सारे एसेट्स ट्रांसफर हो चुके हैं, स्टेप टू, जब सारे लायबिलिटीज ट्रांसफर हो चुके हैं, फिर उनके बाद इंफॉर्मेशन देती है एडजस्टमेंट में। एडजस्टमेंट में इंफॉर्मेशन देता है कि जैसे यहाँ पे जब आप बैलेंस शीट बना होता है, जब बैलेंस शीट दिया होता है उसके नीचे एडजस्टमेंट देता है, इंफॉर्मेशन होता है कि कौन सी चीज़ कितने में बिकी, इंफॉर्मेशन होता है कि कौन सी चीज़ कितने में बिकी। तो जो चीज़ जितने में बिकी है उसके बारे में इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में दिया होगा। तो यहाँ लिखेंगे बाई बैंक, बाय बैंक, जब कोई एसेट बिक गया तो उसके अमाउंट जितने में बिका उसको यहाँ लिखना, बाय बैंक करके। जब कोई एसेट बिका, एसेट सोल्ड, क्या चीज, एसेट्स सोल्ड की एंट्री यहाँ। स्टेप वन ये था, स्टेप टू ये था, स्टेप थ्री ये है। स्टेप थ्री ये है कि जब कोई एसेट बिक जाए तो इसकी एंट्री ये करेंगे। बात समझ में आ गई मेरी? ठीक है। अब आगे की बात ये कि अगर कोई एसेट पार्टनर लेके चला जाता है तो यहाँ लिखेंगे बाई पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। जब assets taken over by partner, जब कोई एसेट पार्टनर लेके जाए तो इसको इस साइड ट्रांसफर करेंगे। और जब लायबिलिटी, लायबिलिटी का पेमेंट होगा तो टू बैंक करके लायबिलिटी पेड, लायबिलिटी पेड करिएगा REALISATION के इस साइड, ठीक है। आई बात समझ, ये REALISATION अकाउंट है, REALISATION अकाउंट के साथ डेबिट साइड टू बैंक करके लायबिलिटी पेड करिएगा और बाई बैंक करके एसेट सोल्ड करिएगा। जब भी एसेट सोल्ड होगा तो इस साइड से सोल्ड होगा और लायबिलिटी जब भी पेड होगी इस साइड से पेड होगी, ठीक है। आगे, और अगर कोई पार्टनर लायबिलिटी पेड करता है तो यहाँ लिखेंगे to partners capital account when liabilities paid by partner. जब लायबिलिटीज कोई पार्टनर पे करे तो टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट करिएगा। कोई एक्सपेंस हो तो सर REALISATION एक्सपेंस वैसे आ जाए तो, तो यहाँ लिखिएगा टू बैंक, ठीक है, टू बैंक REALISATION एक्सपेंस। अगर REALISATION expense paid by firm कर रही है, REALISATION expense paid by firm हो तो, अगर कोई पार्टनर पे करे ना तो यही एंट्री करिएगा, same entry to partners capital account, ठीक है। अगर REALISATION expense paid by partner है तो टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। बात समझ में आ गई मेरी। अनरिकॉर्डेड एसेट्स के केस में क्या करेंगे सर? अनरिकॉर्डेड एसेट्स के केस में बाई बैंक करिएगा, ठीक है। Unrecorded assets sold, unrecorded asset sold हो तो इसको इस साइड लिख लीजिएगा। फिर क्या करेंगे सर, मैं बताता हूँ फिर क्या करिएगा। जब सारी चीज ट्रांसफर कर लीजिएगा, सारी चीज ट्रांसफर कर लीजिएगा तो आपको करना क्या है, आपको करना क्या है, इसका टोटल करिएगा, डेबिट साइड का टोटल करिएगा और क्रेडिट साइड का टोटल करिएगा। ये लिखिएगा मत, ये मैं आपको बताने के लिए लिख रहा हूँ। डेबिट साइड का टोटल करिएगा, क्रेडिट साइड का। अगर डेबिट साइड का टोटल, डेबिट साइड का टोटल ग्रेटर देन आ जाता है क्रेडिट साइड से, मतलब ये साइड ज़्यादा हो जाता है इस साइड से, तो इस वाले साइड से मतलब वन, अगर ये वन टू से ज़्यादा आ जाता है, वन ग्रेटर देन टू हो जाता है, तो उस केस में आपको लॉस हुआ है। क्या हुआ? लॉस हुआ। तो फिर यहाँ से आप लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे by loss transfer to partners capital account, ठीक है, जैसे एक्स वाई जेड, ठीक है, इस साइड। अगर, ठीक है, अगर दूसरा साइड ग्रेटर देन हो जाए पहले साइड से, दूसरा साइड मतलब क्रेडिट साइड ग्रेटर देन हो जाए डेबिट साइड से, तो इस कंडीशन में क्या होता है सर? जब credit side greater than debit side हो जाए तो आपको प्रॉफिट हुआ है। तो फिर क्या करेंगे सर? फिर हम क्या करेंगे कि फिर यहाँ पे हमें प्रॉफिट हुआ है, और जब हमें प्रॉफिट होता है तो यहाँ लिखेंगे to profit transfer to partners capital account X Y Z, example के रूप में मैंने ले लिया इन गिवन रेशियो। क्या यहाँ पे न्यू रेशियो कोई होता है सर? मैं कहूँगा नहीं, यहाँ पे एक ही रेशियो होता है। यहाँ ना सेक्रीफाइस निकाला जाता है, ना यहाँ फर्म गुडविल निकाली जाती है, कुछ नहीं होता है यहाँ पे, ठीक है। सो, आज की क्लास में हमने ये सीखा कि रियलाइजेशन अकाउंट किस तरीके से प्रिपेयर होता है। बैलेंस शीट पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, बैलेंस शीट का एक बार बैलेंस शीट जरूर देखिएगा, जो बैलेंस शीट मैंने अभी बताया आपको, क्योंकि अगर आपको बैलेंस शीट से पता चलेगा कि कौन सी चीज़ कैसे ट्रांसफर होगी। कई बच्चों को शॉर्टकट सीखना होता है, तो मैं उन बच्चों के लिए शॉर्टकट में बता देता हूँ। एक काम करना, शॉर्टकट देख लो, जिसको शॉर्टकट में सीखना है, ठीक है। इसको उठा के क्रॉस REALISATION अकाउंट में देखो, REALISATION अकाउंट जब बनाओगे तो जैसे मैं यहाँ समझा देता हूँ, देखो ये जैसे ये बैलेंस शीट है शॉर्टकट वाले, उन बच्चों के लिए जो शॉर्टकट में सीखना चाहते हैं, ठीक है। बैलेंस शीट का एसेट जो इस साइड होता है, ठीक है, रियलाइजेशन में इस साइड ट्रांसफर कर देना, ठीक है, जो एकदम शॉर्टकट सीखना चाहते हैं उनके लिए नहीं है जो बढ़िया से पढ़ना चाहते हैं, ठीक है। और लायबिलिटी साइड की चीज को इस साइड ट्रांसफर कर देना, ठीक है। ये शॉर्टकट हो गया, मतलब क्रॉस एसेट्स वाला रियलाइजेशन के इस साइड और लायबिलिटी वाला रियलाइजेशन के इस साइड ट्रांसफर होगा, ठीक है। और उसके बाद क्या होगा, फिर उसके बाद पेमेंट होगा, फिर क्या होगा, पेमेंट होगा बाय बैंक, ठीक है, रियलाइजेशन में एसेट्स बिका, ठीक है, टू बैंक जब लायबिलिटी पेड हुई। अगर जो बच्चे कुछ नहीं पढ़ना पढ़ पाते हैं, जिनको लास्ट मोमेंट में बस ये चाहता है कि क्या करें, रियलाइजेशन अकाउंट का टाइम नहीं है पढ़ने का, तो ये ये कर सकते हैं। Something is better than nothing, बस ये है इसका। क्या इस, ये सही है सर? मैं कहूँगा ये सही तो नहीं है, बट ये है कि बस something is better than nothing से ज़्यादा मैं इससे बोल नहीं सकता। सो थैंक यू क्लास। आज की क्लास में हमने रियलाइजेशन अकाउंट सीखा। आ, इसे शेयर करिए, ठीक है, जितना हो सके उतना, ठीक है, थैंक यू।